चलिए वीकली वॉरियर्स में आप सभी का स्वागत है। फिफ्थ ऑफ फरवरी 2022 रिजल्ट के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो कल आपका टेस्ट हुआ वीक वाला, और कई लोगों का प्रदर्शन उसमें बहुत अच्छा रहा है और कई लोगों का प्रदर्शन फिर से उसमें अच्छा नहीं रहा है। तो सबसे पहले आपका जो टारगेट होना चाहिए कि वीक में आपका जो टेस्ट होता है उसमें आपका परफॉर्मेंस अच्छा रहे। उसमें परफॉर्मेंस अच्छा रहने का मतलब ये हो जाता है कि आपका जो फुल टेस्ट होगा उसमें धीरे-धीरे प्रदर्शन आपका अच्छा होने लगेगा। लेकिन सबसे पहला जो टारगेट आपका होता है वो आपका वीक में अच्छा प्रदर्शन करना होता है। तो कुछ लोगों का तो लगातार अच्छा प्रदर्शन रहा है और इसका इफेक्ट डायरेक्टली उनके रिजल्ट पर भी पड़ता है, लेकिन कई लोगों का अभी जो वीक का प्रदर्शन है वो अच्छा नहीं रहा है। तो कहीं ना कहीं जो आप में कमियां हैं उसको दूर करने की कोशिश करिए, क्योंकि आज हो चुकी है 6 फरवरी 2022 और धीरे-धीरे जो आपका एग्जामिनेशन है वो क्लोज होता जा रहा है। तो कुल मिलाकर आपको वर्क करने की ज़रूरत है, मेहनत करने की ज़रूरत है, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करिए जिससे आप रिजल्ट के करीब जाएं। चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं पेपर के बारे में। तो टेस्ट पेपर आसान था। आसान इन द सेंस बोला जा सकता है कि जो चीज़ें आपने पढ़ी हैं अगर उसी से प्रश्न बनते हैं तो ऑब्वियस सी बात है उस पेपर को आसान बोला जाएगा। इसी तरह से आपका जो मेन एग्जामिनेशन होता है, आयोग की तरफ से जो एग्जामिनेशन होता है, अगर आपने चीज़ें पढ़ी हैं, पढ़ रखी हैं, तो फिर अगर आपको वहाँ पे चीज़ें आ रही हैं तो आपके लिए आसान हो गया। लेकिन अगर आपने जो चीज़ें नहीं पढ़ी हैं तो समस्या खड़ी हो जाती है। और पेपर डिफ़िकल्ट आए तो भी और आसान आए तो भी, डिफ़िकल्ट आएगा तो ऑब्वियस सी बात है मेरिट नीचे जाएगी, और अगर आसान आएगा तो ऑब्वियस सी बात है मेरिट ऊपर जाएगी। तो वहीं पे पेशेंस रखना होता है। अभी आपको लास्ट जो दो पेपर्स हुए हैं, एक आपका समीक्षा अधिकारी का हुआ है और इसके अलावा यूपी पीसीएस प्रीलिम्स 2021 का पेपर हुआ था, ठीक है। तो दोनों पेपर में बेस अंतर जो आपको समझ में आया होगा वो बेस अंतर ये है कि यूपी पीसीएस प्रीलिम्स का जो जीएस का पार्ट था वो उतना डिफिकल्ट नहीं था, आराम से आप 86-90 क्वेश्चन के आसपास हिट कर सकते थे अगर आप गलतियां नहीं करते तो, ठीक है। और दूसरा जो आपका समीक्षा अधिकारी का था वो अगर कंपेयर किया जाए यूपी पीसीएस प्रीलिम्स से तो कहीं ना कहीं डिफिकल्ट था, क्योंकि बहुत सारे ऐसे प्रश्न थे जो नए थे, लेकिन समीक्षा अधिकारी का पैटर्न यही होता है, इसी वजह से मेरिट उसकी नीचे गई है और 5 से 8 क्वेश्चन जो है फेरबदल हुए हैं, जिसकी वजह से मेरिट इधर उधर हुई। तो कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि हमेशा आपको फोकस करना पड़ेगा, हमेशा करंट रिलेटेड जीएस को पढ़ना पड़ेगा। अगर आप अपने आप को अपडेट करते हैं, रिवाइज करते हैं, तभी इस एग्जामिनेशन में सफल हो सकते हैं। चलिए अब रिजल्ट के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, कौन किस पोजीशन पर रहा है। तो 20 में से 20 नंबर हैं उमेश जी के, मेंस दे रहे हैं ये अभी ट्वेंटी वन का। इसके अलावा प्रिया जी का, पूजा जी का, सागर जी के, सुनील राणा जी के, शिखा श्रीवास्तव जी के 20 में से 20 नंबर हैं। 19 मार्क्स हैं सचिन जी के, राहुल वर्मा जी के, प्रभात जी के, संतोषी जी के, सतीश जी के।
प्रभात जी भी लगातार मेंस दे रहे हैं। 2021 का इन्होंने मेंस इनका लगा हुआ है। यूपीपीसीएस का अलावा, इसके अलावा समीक्षा अधिकारी का भी इनका प्रीलिम्स क्लियर है और लगातार मेहनत कर रहे हैं। तो प्रभात जी, संतोषी जी और सतीश जी सतीश जी भी बहुत ज़्यादा वर्कआउट करते हैं। एटीन पॉइंट फाइव नंबर हैं मनोज जी के, सिप्रा जी के, अंकित द्विवेदी जी के, मोनिका सिंह जी के। एटीन नंबर हैं कान्हा जी के, पूजा यादव जी के, सुरजीत जी के, आराधना सिंह जी के। 17.5 नंबर हैं सोनू दुबे जी के, पंकज पाल जी के, सावित्री सिंह जी के, आलोक जी के। 17 मार्क्स हैं श्वेता जी के, आशीष जी के, अयाज जी के, सीधी जी के और सोनिका जी के। आ, सोनिका जी आपका परफॉर्मेंस थोड़ा सा डाउन हुआ है, आपके अंदर बहुत कैपेसिटी है, तो उम्मीद करता हूँ कि 20 आउट ऑफ 20 की टारगेट आप रखेंगे जो लगातार आप रखते हैं। 16.5 नंबर हैं दिव्या तिवारी जी के, हिमांश सिंह जी के, अबरार जी के, युवराज जी के, पलक वाजपेयी जी के। 16 नंबर है नीरज जी के, सौरभ जी के, नागेंद्र जी के, नीरज जी के, राजेश कुशवाहा जी के। तो ये था 20 में से 20 या फिर 20 में से 16 नंबर जिसके भी आए हैं उन सभी लोगों के नाम, और जिनके भी इससे कम मार्क्स आए हैं उनके नाम हमेशा की तरह नहीं लिए गए हैं। और आप लोग कोशिश करिए कि कम से कम जो मेरिट बनती है वीकली का, तो उसमें आपका प्रदर्शन रहे, उसमें आपका नाम आए, इससे एक आपको एनर्जी मिलेगी और कहीं ना कहीं इस चीज़ का बेनिफिट जो है आपके रियल एग्जामिनेशन में आपको दिखाई पड़ेगा। प्रैक्टिस इस एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज़्यादा मस्ट है। आप कितना भी पढ़ाई कर लें, कितनी भी तैयारी कर लें, जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करते हैं तब तक आपका प्रदर्शन और रिजल्ट जो है वो बेहतर नहीं आएगा। कुल मिलाकर ये है कि अगर आपको माइनस मार्किंग से बचनी है, जो आज की डेट में सबसे बड़ी चिंता का विषय है सभी लोगों के लिए, अगर आपको माइनस मार्किंग से बचनी है तो ऑब्वियस सी बात है आपको लगातार रिवीजन करने की ज़रूरत है। लिमिटेड पढ़ना है, सॉलिड पढ़ना है और वो ज़रूर पढ़ना है जो एग्जामिनेशन ओरिएंटेड हो। बाकी जो नया बैच है Nexus GS की तरफ से UPPCS प्रीलिम्स 2022 के लिए वो शुरू हो चुका है। इस बैच के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इस बैच का जो प्रोसेस है वो पूरा का पूरा मिल जाएगा। एक फरवरी 2022 से नया बैच स्टार्ट हुआ है। Thank you so much.